Hello friends, welcome back to Prabha Law Classes. आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं बहुत ही फेमस IN RE BARUBARI यूनियन केस, जिसमें कहा गया था the PREAMBLE is not a part of the constitution, कि जो PRASTAVNA है वो संविधान का भाग नहीं है। अब ऐसा क्यों कहा गया था, उसकी क्या, उसके पीछे उसका बैकग्राउंड था, क्या हिस्ट्री थी, आज हम उसको डिस्कस करेंगे। और फाइनल में जो जज थे उन्होंने क्या डिसीजन दिया हम उसको भी डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं इसके बैकग्राउंड से। According to the Indian Independence Act 1947, the boundaries of India and Pakistan were to be assessed by the award of a boundary commission chosen by the Governor General. Indian Independence से भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947 के द्वारा गवर्नर जनरल के ने एक कमीशन अपॉइंट किया जिसे बाउंड्री कमीशन कहा जाता था। किस लिए? जो इंडिया और पाकिस्तान की बाउंड्री थी उन्हें फिक्स करने के लिए। The Governor General appointed a commission under the chairmanship of Sir C Radcliffe. जो गवर्नर जनरल थे उन्होंने उस आयोग का जो निर्माण किया था उस किसकी अध्यक्षता में किया था, उसके अध्यक्ष कौन थे उस कमीशन आयोग के? Sir Radcliffe. But it was not accepted by India and Pakistan. इसको इंडिया और पाकिस्तान के द्वारा एक्सेप्ट नहीं किया गया और consequently there arose boundary dispute between two nations. और इसके परिणाम स्वरूप क्या हुआ, जो बाउंड्री से रिलेटेड डिस्प्यूट थे दोनों नेशन के बीच वो रेस होने लगे। To resolve these boundary dispute, then Prime Minister Shri Jawaharlal Nehru and Prime Minister Pakistan Mr. Feroz Khan Noon signed an agreement in 1958. 1958 में जवाहरलाल नेहरू और फिरोज खान नून, जो कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया और प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान थे, उन्होंने मिलकर एक एग्रीमेंट किया किससे रिलेटेड, रिजॉल्व करने के लिए जो बाउंड्री डिस्प्यूट चल रहा था। It was called Nehru Noon agreement. जैसे कि आपको पता ही है कि नेहरू, जवाहरलाल नेहरू एंड फिरोज खान नून दोनों के नाम को कंबाइन करते हुए इस एग्रीमेंट का नाम रखा गया था। Among other things, agreement provided for the division of Berubari Union number 12 and exchange enclaves between the two nations. इसके साथ साथ जो एग्रीमेंट था उसमें जो बेरुबारी यूनियन नंबर 12 था उसके डिवीजन के बारे में भी प्रोविजन किया गया था और जो परिक्षेत्र थे दोनों नेशंस के उनको भी आपस में एक्सचेंज की बात चल रही थी इस एग्रीमेंट के थ्रू। वहीं मैं अगर आपको मैप के अकॉर्डिंग लेके चलूं तो ये है बांग्लादेश। इस बांग्लादेश को ही आपका पूर्वी पाकिस्तान कहा जाता था। यानी कि जब इंडिया और पाकिस्तान का डिवीजन हुआ था तो पाकिस्तान को एक ये एरिया मिला था और एक आपका ये एरिया मिला था जो कि आज बांग्लादेश है।
क्योंकि अगर कहा जाए कि जो पश्चिमी हमारा पाकिस्तान था, यानी कि वेस्ट, आपका वेस्ट पाकिस्तान था, उसने बहुत ही एक्सप्लॉयटेशन करा आपका ईस्ट पाकिस्तान का, को जिसको इसके चलते फिर काफ़ी कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट हुए और बाद में जो आपका पूर्वी पूर्वी आपका पाकि, पाकिस्तान था, इसने जो है विद्रोह कर दिया और इसने इंडिपेंडेंस की मांग करी। उसके बाद फिर ये स्वतंत्र हो चुका हो गया था पाकिस्तान से और इसे अपने बांग्लादेश का नाम दिया गया। तो यहाँ पर जो एरिया था, अगर उसकी बात करें हमारे पाकिस्तान की, जो हमारा केस है बेरुबारी वाला, तो ये आपका एक तरह से कहा जाए तो ये बेरुबारी का एक एरिया था जिसके से रिलेटेड डिस्प्यूट चल रहा था। The dimension of the Berubari was 8.75 square miles. It had a population of nearly 12,000 people. It is located in the district of Jalpaiguri, West Bengal. जो बेरुबारी था उसका जो डायमेंशन यानी कि जो उसका विस्तार था वो 8.75 स्क्वायर मील्स का था और उसकी जो पॉपुलेशन थी वो 12,000 पीपल की थी और ये लोकेटेड था वेस्ट बंगाल के एक डिस्ट्रिक्ट जलपाईगुड़ी में। As laid down by the agreement, Berubari Union number 12 was to be divided horizontally in such a way that half the area would be given to Pakistan and the other half would be retained by India. इस एग्रीमेंट के द्वारा क्या कहा गया है कि जो बेरुबारी यूनियन नंबर 12 है उसको हॉरिजॉन्टली डिवाइड किया जाएगा, यानी कि एक समस्तरीय वे में, जो हॉरिजॉन्टल मीन्स अनुप्रस्थ, या फिर हम एक वे में कह दें कि जो इक्वल है, बराबर बराबर इस तरह से, in such a way that half area would be given to Pakistan, और इस तरह से आधा जो पार्ट है वो पाकिस्तान को दे दिया जाएगा और बाकी का आधा जो है भारत के पास ही रहेगा। जो लीगल इशू रेज हुए इस एग्रीमेंट को लेकर के वो ये थे कि if government cede any a portion of India in favor of a foreign state, what is the use of the word democratic republic and the sovereign in preamble? कि जो हमारी PREAMBLE है, PRASTAVNA है, उसमें जो डेमोक्रेटिक रिपब्लिक है, लोकतंत्रात्मक गणराज्य है और सोवरेन यानी कि जो संप्रभुता वर्ड यूज किया गया है उसका क्या मतलब है? अगर गवर्नमेंट किसी भी अपने एक पोर्शन को किसी फॉरेन स्टेट को क्या कर सकती है, सौंप सकती है अपनी मर्जी से। आगे क्या कहा गया है इसमें कि the public who choose a government of his choice is government also have a right to entrust his people to a different country. यानी कि जैसे कि हमारा डेमोक्रेटिक रिपब्लिक है कि हमारा लोकतांत्रिक गणराज्य है कि जो पब्लिक के थ्रू गवर्नमेंट चुन के आती है और वो ही क्या करती है, वही रिप्रेजेंट करती है आपको। तो जिस पब्लिक ने आपको गवर्नमेंट चुना है, आपको ये राइट दिया है कि आप उनकी तरफ से कोई एक्शन ले सकते हैं, तो क्या जो पब्लिक है उसने आपको, आप पे विश्वास करके आपको अपनी गवर्नमेंट चुना है, आप अपनी सरकार नियुक्त किया है, तो क्या उस गवर्नमेंट को ये अधिकार है कि वो अपने उन लोगों को किसी डिफरेंट कंट्री को सौंप दे बिना उनकी सम्मति के या बिना उनकी मर्जी के? दूसरी चीज़ ये भी थी कि जो सॉवरेन वर्ड यूज़ किया है हमारी PREAMBLE ने कि India is a sovereign country, तो यहाँ पे जो सॉवरेनिटी है तो क्या वो भारत की इस टाइम नहीं है कि वो दूसरे कंट्री से उसने जो एग्रीमेंट किया है उसको मानने के लिए वो बाध्य है? अगर वो दूसरे के एग्रीमेंट को मानने के लिए बाध्य है तो उसकी सॉवरेनिटी फिर रही कहाँ है? ये दो सबसे महत्वपूर्ण इश्यूज PREAMBLE को लेकर के उठे थे जो कि बेरुबारी के लोगों ने रेज किए थे। आगे, whether the execution of agreement concerning the Berubari Union and the exchange of enclave require any legislative action either through a law of parliament under Article 3 of the Constitution. Next issue आपका क्या था? नेक्स्ट इशू ये था कि जो एग्जीक्यूशन ऑफ एग्रीमेंट है बेरुबारी यूनियंस के एक्सचेंज से रिलेटेड, उसको फॉलो करने के लिए, उसे इन्फोर्स करने के लिए जो गवर्नमेंट है अंडर आर्टिकल में एंटाइटल है, क्योंकि जो आर्टिकल थ्री है वो संसद को ये अधिकार देता है कि वह किसी राज्य क्षेत्र को अलग कर सकती है या राज्य क्षेत्रों को मिला सकती है या मिलाकर नए राज्य का निर्माण कर सकती है, या फिर वो किसी राज्य का क्षेत्र बढ़ा सकती है या घटा सकती है, उसकी सीमाओं में परिवर्तन कर सकती है या फिर राज्य के नामों में भी परिवर्तन कर सकती है। तो क्या गवर्नमेंट यानी कि संसद को ये अधिकार भी है कि वो अपने किसी राज्य को किसी अदर कंट्री को दे सकती है? तो यहाँ पे गवर्नमेंट के ये इशू था कि गवर्नमेंट आर्टिकल थ्री के अकॉर्डिंग जो ये एग्रीमेंट है इसको एनफोर्स कराए, या फिर और by the beginning in the suitable amendment in the constitution under article 368 और बोथ, या फिर गवर्नमेंट को इस एग्रीमेंट को एनफोर्स कराने के लिए, एनफोर्स करने के लिए कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करना होगा। तो आर्टिकल 368, जो आर्टिकल 368 में अमेंडमेंट प्रोसीजर है उसको फॉलो करके इसको एनफोर्स कराना पड़ेगा, या फिर इन दोनों में ही, दोनों के थ्रू ही वो कर सकता है। Consequently, the president thought that the issue raised are of such nature and importance that the opinion of the Supreme Court should be obtained. यहाँ पे जो प्रेसिडेंट थे उन्होंने ये सोचा कि ये जो इशू है इस पर ये क्योंकि इसका जो बहुत ही महत्वपूर्ण ये इशू क्रिएट हो रहा है और इसका बहुत ही महत्व भी है, इसलिए सुप्रीम कोर्ट से क्या सलाह लेनी चाहिए उनकी ओपिनियन में। तो under article 143 of the constitution president refer the following question to the Supreme Court. जैसे कि मैंने जब आपको सोर्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन बताया था, मैंने उसमें बताया था कि जो सुप्रीम कोर्ट है उसे क्या है, एडवाइजरी पावर है आर्टिकल 143 में कि वो एडवाइस दे सकता है प्रेसिडेंट को। तो यहाँ पे आर्टिकल 143 के अंदर प्रेसिडेंट ने सुप्रीम कोर्ट से क्या मांगी, उसकी सलाह मांगी। किस पर, कि does the implementation of the agreement regarding the Berubari Union required legislative action? President ने सुप्रीम कोर्ट के सामने ये क्वेश्चन रखा कि, कि जो इम्प्लीमेंटेशन है एग्रीमेंट का, जो कि हमारा जो एग्रीमेंट किया हुआ है नेहरू नून वाला, उसको अगर एनफोर्स, उसका इम्प्लीमेंटेशन अगर हमें करवाना है बेरुबारी यूनियन से रिलेटेड, तो उसके लिए क्या कोई लेजिस्लेटिव एक्शन यानी कि उसके लिए क्या कोई लॉ पास करना पड़ेगा अलग से, या फिर हम खाली सीधे एग्रीमेंट पास कर सकते हैं। सेकंड क्वेश्चन क्या था कि if so will a law enacted by parliament under article 3 of our constitution be sufficient for the execution of the agreement regarding the Berubari Union or an amendment to the constitution under the article 368 of our constitution required? अब इसमें दूसरा क्वेश्चन ये था कि, कि जो आर्टिकल 3 है हमारा, जो कि पार्लियामेंट ने किया, एनेक्ट किया, मीन्स क्या आर्टिकल 3 के थ्रू कोई लॉ ला करके जो है इस एग्रीमेंट को एनफोर्स कराया जा सकता है, या फिर कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करना होगा आर्टिकल 368 का सहारा लेकर के। अब यहाँ पे जो गवर्नमेंट थी, यूनियन गवर्नमेंट, उसने क्या अपने आर्ग्यूमेंट पेश किए इस एग्रीमेंट को एनफोर्स कराने के लिए। उन्होंने कहा कि the agreement is merely a recognition of boundaries which had previously been decided and it is not a substitution of a new boundary or the alternations of the boundaries. Government ने कहा कि जो एग्रीमेंट है ये सिर्फ एक मान्यता है, यानी कि इस एग्रीमेंट के थ्रू जो पहले से ही बाउंड्री डिसाइडेड हुई थी, उन उन जो बाउंड्रीज हैं उनको ही क्या हम दे रहे हैं, उन्हें ही हम मान्यता दे रहे हैं। It is not a substitution a new boundary. इसके थ्रू हम कोई नई बाउंड्री का क्रिएशन नहीं कर रहे हैं और अल्टरेशन ऑफ द बाउंड्री नहीं हम किसी जो बाउंड्रीज थी उनमें अल्टरेशन कर रहे हैं। ये तो जैसे रेडक्लिफ ने बनाई थी बाउंड्रीज उसके अकॉर्डिंग ही हम डिवाइडेशन कर रहे हैं। इसमें हम नया क्या कर रहे हैं जो हमें किसी लॉ को लाना होगा, लॉ पास करना होगा, उसके बाद फिर हमें ये एग्रीमेंट इन्फोर्स कराना होगा। आगे उन्होंने क्या किया, it was further contended that if any portion of land had to be yield to Pakistan according to the award of Boundary Commission, it does not equate to the Cession of territory as it is merely a mode of setting the boundary dispute. उन्होंने आगे कहा कि अगर वो भूमि का कोई हिस्सा अगर पाकिस्तान को दे रहे हैं according to the award of the boundary commission, जो बाउंड्री कमीशन रेडक्लिफ ने के जिसकी अध्यक्षता में एक कमीशन बनाया गया था, उन्होंने जो अपनी रिपोर्ट दी थी उस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग अगर हम आ, अपना एक हिस्सा भारत पाकिस्तान को दे रहे हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि हम अपने राज्य क्षेत्र का अधिग्रहण करवा रहे हैं उनसे। It is merely a mode of setting the boundaries dispute. ये सिर्फ हम इसलिए कर रहे हैं जिससे कि जो बाउंड्री का डिस्प्यूट है ये शॉर्ट आउट हो जाए। इसमें ये नहीं है कि हम अपनी संप्रभुता जो है हमारी हमारी जो सॉवरेनिटी है हम उसको नहीं मान रहे हैं और हम उनके आगे झुक रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। सिर्फ सेटिंग द बाउंड्री डिस्प्यूट है, हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि अवार्ड में लिखा हुआ था, जो रेडक्लिफ ने अवार्ड बनाया गया था, रिपोर्ट बनाई गई थी उनके थ्रू, सिर्फ हम उसका क्या कर रहे हैं, इम्प्लीमेंटेशन कर रहे हैं और कुछ नहीं, जिससे कि डिस्प्यूट सॉर्ट आउट हो जाए। According the union government argument, the legislative action not, uh, is not required for the execution of the agreement concerning the Berubari Union along with the exchange of the enclaves. जो भी परिक्षेत्र हैं उनको एक्सचेंज करने के लिए गवर्नमेंट के नज़रों में uh, ये ज़रूरी नहीं है कि उन्हें कोई लॉ पास करना चाहिए, वो इस एग्रीमेंट को इम्प्लीमेंटेशन uh, आराम से करवा सकते हैं। Whereas the other party contended that the parliament did not have any power to create any a portion of India in favor of a foreign state either by any legislation or even by the amendment to our constitution. वहीं जो दूसरा पक्ष था जो इसके मतलब फेवर में नहीं था बेरुबारी को आपके पाकिस्तान को देने की, उसने ये कहा कि जो पार्लियामेंट है उसको पावर नहीं है कि वो भारत के किसी भी भाग को किसी फॉरेन कंट्री को क्या कर दे, दे दे, त्याग कर दे अपने किसी भाग का उसके लिए, चाहे वो किसी लेजिस्लेशन के थ्रू ऐसा कर रहा है या कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करके ऐसा कर रहा है, तो उसे ऐसा करने की पावर नहीं है। अब आते हैं इंपॉर्टेंट पार्ट जजमेंट पे। जजमेंट में क्या कहा गया? Concerning the contention of the union government in the implementing the agreement, the Supreme Court concluded that the parties have accepted the most expedient and reasonable way to resolve the dispute. जो कि एग्रीमेंट को एनफोर्स कराने के लिए, उसका इम्प्लीमेंटेशन कराने के लिए जो कंटेंशन चल रहा था, विरोध चल रहा था, उसको ध्यान में रखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने ये कंक्लूड किया कि जो पार्टीज हैं उन्हें जो उचित और रीजनेबल यानी कि जो युक्तियुक्त वे है, रास्ता है, उसे एक्सेप्ट करना चाहिए इस डिस्प्यूट को सॉल्व करने में। Concerning the rival contention, the Supreme Court held that the preamble is not a part of our constitution, hence did not find any merit in the rival contention. Supreme court ने कहा कि सबसे ज्यादा प्रॉब्लम कहाँ आ रही है, PREAMBLE को लेकर ही आ रही है ना, तो ठीक है preamble is not a part, preamble constitution का पार्ट ही नहीं है, और जब वो कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट ही नहीं है तो फिर उसे लेकर डिस्प्यूट उसके सही और गलत होने की बात ही क्यों आ रही है। Further, it was held that the power to acquire foreign territory and the power to cede a part of the nation territory is essential attributes of sovereignty. आगे कोर्ट ने ये कहा कि दूसरे राज्य क्षेत्र के अधिग्रहण करने, यानी कि किसी दूसरे देश के राज्य क्षेत्र को अपने राज्य में मिलाने की जो शक्ति है और जो अपने राज्य क्षेत्र को किसी दूसरी नेशनल टेरिटरी में आ, मिलाने की या उसको देने की शक्ति है, ये दोनों शक्ति ही क्या है, एसेंशियल एट्रीब्यूट्स हैं ऑफ सॉवरेनिटी, संप्रभुता का एक आवश्यक गुण है। इसीलिए ऐसा करने से सॉवरेनिटी कहाँ खत्म हो रही है हमारे कंट्री की। आगे सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि It would not be qualified for the parliament to make a law under Article 3 of our Constitution for the reason of execute the agreement. अगर जो एग्रीमेंट है उसको एग्जीक्यूट आपको कराना है तो उसके लिए आपको आर्टिकल 3 में आ, आ, कोई लॉ लाने की आपकी आपको पावर नहीं है। इसलिए this mean that the law required execution agreement had to be passed under Article 368 of the Constitution. इसलिए आपको इस एग्रीमेंट को एग्जीक्यूट कराने के लिए जो भारतीय संविधान का अनुच्छेद 368 है, आर्टिकल 368 है, उसमें आपको क्या, उसके थ्रू आपको अमेंडमेंट करना होगा कॉन्स्टिट्यूशन में, उसके बाद ही आप इस एग्रीमेंट को एग्जीक्यूट करा सकते हो। Thus the Supreme Court answered the question referred to it. President ने जो सुप्रीम कोर्ट से आर्टिकल 143 के अंदर सलाह मांगी थी, परामर्श मांगा था कुछ क्वेश्चन के रिगार्डिंग, उन क्वेश्चन का आंसर देते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा legislative action is necessary for the execution of the agreement. अगर एग्रीमेंट का एग्जीक्यूशन कराना है तो उसके लिए लेजिस्लेशन पास करना जरूरी है, लॉ की जरूरत है। A law of parliament under Article 3 of our Constitution would be unqualified. अगर पार्लियामेंट लॉ लेकर आती है आर्टिकल 3 के अंदर तो वो क्वालिफाइड नहीं होगा, वो मान्य सही नहीं होगा। And law under Article 368 of the Constitution will be qualified and necessary. और अगर जो बाउंड्री से भी जो आपने क्वेश्चन पूछा है मुझसे, उससे रिलेटेड अगर मैं कहूँ तो आर्टिकल 368 जो है वो क्वालिफाइड है, वो उचित आर्टिकल है किसके लिए? अमेंडमेंट करने के लिए और आपके जो एग्रीमेंट है उसको एग्जीक्यूट करने के लिए और उसका किया जाना आवश्यक यानी कि नेसेसरी भी है। For the exchange of enclave to the same procedure as to be followed. और अगर एक्सचेंज करना है एनक्लेव्स का, परिक्षेत्रों का, तो तब भी यही प्रोसीजर फॉलो किया जाएगा या किया जाना। और फाइनल में सुप्रीम कोर्ट ने कंक्लूजन निकाला बेरुबारी यूनियन केस में कि the PREAMBLE is not a part of our constitution, की जो PRASTAVNA है मेरे संविधान का भाग नहीं है। Second, the parliament has the power to amend our constitution. Parliament को पावर है कि वो हमारे संविधान को संशोधित कर सकती है, चाहे वो आर्टिकल 1 ही क्यों ना हो। A cession of a part of the territory of India would lead to be diminution of the territory of India. Such an amendment can be made under Article 368 of our Constitution. Bharat की रियायत का जो या राज्य क्षेत्र का जो पार्ट है उसमें कमी करने का मतलब अपने किसी राज्य क्षेत्र का त्याग करना भी उसमें सम्मिलित है। Such an amendment can be made under Article 368। और इससे रिलेटेड जो है, जो प्रोविजन अगर आपको अप्लाई करना है तो आपको आर्टिकल 368 का सहारा लेना होगा, जो कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में बताया गया है। And friends, thanks for watching. Please like, share और subscribe for more videos and also press the bell icon for notification of my videos.